नमस्कार दोस्तों दोस्तों जीरा एक सुगंधित मसाला है जो कि गाजर और अजमोद के परिवार से संबंध रखता है। विदेशी व्यंजनों में खास तौर पर जीरा डाला जाता है। भारत में जीरे के चावल भी खूब पसंद किए जाते हैं और यहाँ पर हर घर की रसोई में जीरा जरूर मिलता है। हालांकि जीरे का इस्तेमाल सिर्फ खाना पकाने के लिए ही नहीं किया जाता, स्वास्थ्यवर्धक और औषधीय गुणों के कारण पारंपरिक और आयुर्वेदिक औषधियों में जीरे का महत्वपूर्ण स्थान है। दोस्तों, लंबे समय से विभिन्न संस्कृतियों के लोग गैलेक्टागोग यानी कि स्तनपान कराने वाली महिलाओं में दूध के स्राव में सुधार लाने और रोगाणुरोधी के रूप में जीरे का उपयोग करते आए हैं। जीरे के आयुर्वेदिक उपयोग की पुष्टि के लिए अब कई शोध किए जा रहे हैं। यहाँ तक कि जीरे के बीजों को मोटापे और डायबिटीज़ के लक्षणों को कम करने में चिकित्सकीय रूप से प्रभावी पाया गया है। और ऐसे में जीरा न केवल खाने के स्वाद को बढ़ाता है बल्कि सेहत को भी लाभ पहुंचाता है। दोस्तों, जीरे का पौधा एक वार्षिक जड़ी बूटी है जो कि एक से डेढ़ फीट की ऊंचाई तक बढ़ सकता है। इसका वानस्पतिक नाम क्यूमिनम साइमिनम है। तो दोस्तों, बात की जाए जीरे के फ़ायदों के बारे में तो सबसे पहला फ़ायदा है इसका एनीमिया के लिए। शरीर में लोह की कमी एनीमिया का सबसे बड़ा कारण होता है और जीरा जो है ये लोह का एक समृद्ध स्रोत होने के कारण एनीमिया को ठीक करने में भी सक्षम है। एक चम्मच जीरे का पाउडर आपके शरीर को चार मिलीग्राम आयरन से पोषित करता है और इसमें पाया जाने वाला आयरन रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन को बढ़ाता है और थकावट जैसे एनीमिया के लक्षणों को भी कम करता है। ये आपकी उपापचय क्रियाओं में भी सुधार लाता है। आयरन की कमी को दूर करने के लिए और शरीर को एनीमिया से बचाने के लिए अपने दैनिक आहार में जीरा पाउडर को शामिल करें और इससे थकान, चिंता, संज्ञानात्मक दोष और पाचन विकार जैसे एनीमिया के लक्षणों से भी राहत मिलती है। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये सांस की बीमारी के लिए भी फ़ायदेमंद है। जीरे में थाइमोक्विनोन होता है जो कि सूजन और अन्य ऐसे कारणों को कम करता है जो अस्थमा का कारण बनते हैं। ये ब्रोंकोडायलेटर के रूप में भी कार्य करता है। जीरा जो है ये एंटी कंजेस्टिव एजेंट के रूप में काम करता है और फेफड़ों, ब्रोंकी और ट्रैकिया को साफ करने में मदद करता है। ये कीटाणु शोधक के रूप में भी काम करता है और इसीलिए ये कंजेशन की शुरुआती स्थिति को रोकने में मदद कर सकता है। उदाहरण के लिए अस्थमा एक श्वसन रोग है जो कि फेफड़ों की सूजन और बलगम के उत्पादन का कारण बनता है, जिससे कि सांस लेने में तकलीफ होती है। और ये प्रदूषण, मोटापा, इन्फेक्शन, एलर्जी, व्यायाम, तनाव या फिर हार्मोनल असंतुलन के कारण हो सकता है। तो जीरे का उपयोग अस्थमा के लिए एक प्राकृतिक उपचार है। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये आपके त्वचा के लिए भी फ़ायदेमंद है। जीरे में विटामिन ई की उपस्थिति एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करती है। विटामिन ई त्वचा की केशिका की दीवार यानी कि कैपिलरी वॉल्स को मजबूत करने में मदद करती है। ये त्वचा की नमी और लचीलेपन में सुधार करती है और प्राकृतिक एंटी एजिंग के रूप में भी काम करती है। स्टडी से पता चला है कि विटामिन ई सूजन को कम करती है और त्वचा को युवा बनाए रखने में मदद करती है। ये एंटीऑक्सीडेंट गुण सिगरेट के धुएं या सूरज की रोशनी और त्वचा के कैंसर से बचाव भी करते हैं। जीरे के एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण त्वचा के इन्फेक्शनों को भी रोक सकते हैं और उनका इलाज कर सकते हैं।
साथ ही साथ दोस्तों, आपकी प्रतिरक्षा तंत्र के लिए भी जीरा जो है ये फ़ायदेमंद है। जीरे में विटामिन सी होता है जो कि प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने का काम करता है। विटामिन सी उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जिनकी प्रतिरक्षा प्रणाली अधिक तनाव लेने के कारण कमज़ोर हो गई है। और हमारे समाज में तनाव एक आम स्थिति बन गया है, पर विटामिन सी का नियमित सेवन करने से आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य को काबू में रख सकते हैं। विटामिन सी का सेवन आपके शरीर में हो रहे लो ब्लड प्रेशर, सूजन, स्ट्रोक, दिल के दौरे और कैंसर के खतरे को कम कर सकता है और त्वचा को स्वस्थ बनाता है। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये अनिद्रा का इलाज भी कर सकता है। यदि आप अनिद्रा के शिकार हैं तो चिंता मत कीजिए, जीरे की मदद से आप इस विकार से आसानी से लड़ सकते हैं। जीरे में मेलाटोनिन होता है जो कि अनिद्रा से और अन्य सोने से संबंधित विकारों से लड़ने के लिए अनिवार्य माना जाता है। मेलाटोनिन एक ऐसा हार्मोन है जो आपको सोने में सहायता करता है। तो दोस्तों, अनिद्रा को दूर भगाने के लिए एक केले को अच्छे से मसल लें और फिर उसमें एक चम्मच जीरा पाउडर मिला दें और इस मिश्रण को दैनिक रूप से सोने से पहले खाएं। अन्य विकल्प ये है कि आप रोज़ाना रात में जीरे से बनी हुई चाय पिएं। जीरे की चाय बनाने के लिए दो या तीन सेकंड के लिए एक चम्मच जीरे पाउडर को कम आंच पर पकाएं और इसके बाद इसमें एक कप पानी डालें और इसे उबलने दें। उबलने के पश्चात इसे पाँच मिनट तक ढककर रख दें और फिर छान कर पी लें। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। जीरा आपके हड्डी के स्वास्थ्य के लिए अत्यंत फ़ायदेमंद होता है। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम जैसे खनिज निहित हैं जो कि हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए अनिवार्य माने जाते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन बी ट्वेल्व भी है जो कि हड्डियों के लिए स्वास्थ्यवर्धक है और इसमें एस्ट्रोजन के यौगिक भी होते हैं जो कि रजोनिवृत्ति उपरांत महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस के खतरे को कम करता है। अपनी हड्डियों को स्वस्थ बनाने के लिए और उनके घनत्व में सुधार लाने के लिए अपने दैनिक आहार में जीरे को शामिल करें। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है आपकी स्मरण शक्ति को भी बढ़ाता है। जीरे में निहित एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण स्मरण शक्ति में तो सुधार लाते ही हैं, साथ ही ये एकाग्रता के स्तर में भी सुधार लाते हैं। ये अल्जाइमर और उम्र के साथ आने वाली याददाश्त संबंधी विकारों का भी एक सफल उपचार है। इसमें विभिन्न प्रकार के विटामिन बी और विटामिन ई भी हैं जो कि नसों को उत्तेजित करके दिमाग की कार्यक्षमता में सुधार लाते हैं। 2011 में फार्मास्यूटिकल बायोलॉजी में प्रकाशित एक स्टडी के अनुसार जीरा का नियमित रूप से सेवन करने से स्मरण शक्ति में सुधार आता है और दिमाग पर पड़ रहा स्ट्रेस भी कम होता है। तो रोज़ाना आधा चम्मच भुने हुए जीरे को चबाकर खाएं और अपनी स्मरण शक्ति को उत्प्रेरित करें। साथ ही साथ दोस्तों, डायबिटीज़ को नियंत्रित करने के लिए भी ये गुणकारी है। आयुर्वेद के अनुसार जीरे में बहुत अच्छे मधुमेह विरोधी गुण पाए जाते हैं। खाद्य विज्ञान और पोषण के इंटरनेशनल जर्नल में प्रकाशित 2005 की एक स्टडी ने भी इस बात की पुष्टि की है कि जीरा जो है ये हाइपोग्लाइसेमिया और ग्लाइकोजयूरिया में सहायता कर सकता है। तो डायबिटीज़ को नियंत्रित करने के लिए आठ चम्मच काला जीरा भून लें। इसके पश्चात भुने हुए जीरे को पीसकर चूर्ण बना लें और इस चूर्ण का आधा चम्मच पानी के साथ खा लें और कुछ महीनों के लिए ऐसा रोज़ाना दिन में दो बार करें। दोस्तों, चूंकि जीरे का सेवन आपकी सर्जरी को प्रभावित कर सकता है और इसीलिए जीरे का सेवन सर्जरी से दो सप्ताह पहले ही बंद कर दें।
साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये आपकी पाचन क्रिया को उत्तेजित करने में फ़ायदेमंद है। जीरा आयुर्वेद में पेट दर्द, अपच, दस्त, पेट फूलना, मतली वगैरह पाचन संबंधी विकारों के उपचार के लिए एक बहुत ही मशहूर औषधि है और ये अग्नाशय एंजाइम जो कि पाचन क्रिया में समर्थक होते हैं उन्हें उत्तेजित करता है। ये पेट में हो रही अम्लता का भी एक सफल उपचार है। तो दोस्तों, पाचन क्रिया को उत्तेजित करने के लिए एक गिलास पानी में एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर मिलाएं और इसे दिन में एक या दो बार रोज़ाना पिएं। छाछ के एक गिलास में एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालें और आप इसे रोज़ाना एक बार पीकर भी पाचन क्रिया को प्रभावी बना सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये माँ का दूध बढ़ाने के लिए भी उपयोगी है। जीरा जो ये कैल्शियम और आयरन से समृद्ध होता है और ये दोनों ही गर्भवती और स्तनपान करा रही महिलाओं दोनों के लिए ये उत्तम है और ये स्तन के दूध के उत्पादन को उत्तेजित करके उसकी मात्रा को बढ़ाता है। इसके अलावा ये माओं को शिशु जन्म उपरांत खोई हुई ताकत और फुर्ती को वापस लाने में भी सहायक है। तो दोस्तों, स्तन दूध को बढ़ाने के लिए एक चम्मच जीरा पाउडर एक गिलास गर्म दूध में मिलाएं और इसमें शहद की मिठास मिलाएं और कुछ हफ्तों के लिए इसका सेवन रोज़ाना रात को खाना खाने के बाद सोने से पहले करें। और साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये आपके उदरशूल दर्द से आराम दिलाता है। अपनी वायुनाशी गुण की वजह से जीरा जो है ये उदरशूल में हो रहे दर्द का भी एक सफल उपचार है। बच्चों के उदरशूल में दर्द होना बहुत ही आम है और जीरा जो है ये बच्चों को उदरशूल से हो रही पीड़ा से राहत दिला सकता है। तो दोस्तों, उदरशूल दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक कप में एक चम्मच जीरा डालें और इस कप में गर्म पानी डालें और इसे ढक दें। पंद्रह मिनट के बाद इसे छान लें और इस घोल का एक से दो चम्मच अपने बच्चों को पिलाएं। साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये ब्लोटिंग का भी एक प्रभावी उपचार है। ब्लोटिंग या फिर फूला हुआ पेट पेट में गैस का कारक है और इससे आपको पेट में दर्द भी हो सकता है। आपको ब्लोटिंग की शिकायत कब्ज़, अपच, रजोनिवृत्ति पूर्व सिंड्रोम यानी कि पीएमएस और इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम यानी कि आईबीएस की वजह से हो सकती है। मध्य पूर्व जर्नल ऑफ डाइजेस्टिव डिजीज़ में प्रकाशित एक 2013 की स्टडी का कहना है कि जीरा जो है ये ब्लोटिंग सहित इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम सभी के लक्षणों में सुधार लाने में कारगर है। ब्लोटिंग की शिकायत को दूर करने के लिए एक कप पानी उबालने के लिए गैस पर चढ़ाएं। इसमें एक चुटकी पीसा हुआ जीरा, अदरक पाउडर और समुद्री नमक के साथ साथ आधा चम्मच सौंफ के बीज डालें। पाँच मिनट के लिए इसे कम आंच पर उबलने दें और छानने के पश्चात इसे ठंडा होने दें और पी लें। ज़रूरत पड़ने पर यह प्रक्रिया दोबारा दोहराएं। और साथ ही साथ दोस्तों, जीरा जो है ये आपके वज़न घटाने में भी सहायक है। जीरा भी वज़न घटाने वाले आहार के रूप में उपयोग किया जाता है। क्लिनिकल प्रैक्टिस की कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपीज़ में प्रकाशित 2014 के एक स्टडी में अधिक वजन और मोटापे से ग्रस्त महिलाओं के शरीर की संरचना और लिपिड प्रोफाइल पर जीरा पाउडर के सकारात्मक प्रभाव का उल्लेख किया गया है और ये शरीर में चर्बी और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में अति सहायक है। और इसके अलावा ये आपकी चयापचय क्रियाओं को उत्तेजित करता है और आपकी खाना खाने की इच्छा को कम करता है। तो दोस्तों, वज़न घटाने के आसान तरीके के लिए जीरे को भून लें और इस भुने हुए जीरे को मिक्सी की मदद से पीसकर चूर्ण बना लें और इस चूर्ण का एक चम्मच रोज़ाना दही में मिलाकर दो बार खाएं। इससे आपका वज़न आसानी से कम हो जाएगा।
और उसके बाद दोस्तों बात की जाए जीरे की कुछ अन्य फ़ायदों की, तो दोस्तों जीरा में आयरन की मात्रा अधिक होती है, जिसकी वजह से ये शरीर में रक्त के स्तर को बढ़ाता है और मासिक धर्म चक्र को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। जीरे में मौजूद एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुणों की वजह से ये शरीर में कई तरह के इन्फेक्शन होने से रोकता है। जीरा में हाइपोलिपिडेमिक गुण होते हैं जो कि वसा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है और अपने कोलेस्ट्रॉल स्तर को कम करने के लिए आप दही के साथ जीरा पाउडर को मिलाकर खा सकते हैं। जीरा जो है ये विटामिन सी में समृद्ध है और इसमें एंटी फंगल गुण होते हैं। सर्दी, जुकाम और अन्य श्वसन समस्याओं को ठीक करने में ये मदद करता है। और साथ ही साथ दोस्तों कॉलन और स्तन कैंसर के इलाज में जीरे का सेवन सहायक हो सकता है। इसमें थाइमोक्विनोन, डाईथाइमोक्विनोन, थाइमोहाइड्रोक्विनोन और थाइमोल जो है वो मौजूद होते हैं, जो कि एंटी कैंसर जन्य एजेंट होते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे जीरे की तासीर के बारे में। तो दोस्तों जीरे की तासीर गर्म होती है, परंतु इसका इस्तेमाल हर मौसम में किया जा सकता है। नियमित रूप से इसका सेवन करना आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद है, पर अधिक मात्रा में उपयोग शरीर में कई तरह की समस्या कर सकता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे जीरा खाने के सही तरीके के बारे में। तो दोस्तों जीरा चावल भारत में एक आम पकवान है जो कि घी में जीरा के बीजों को भून कर पानी में पकाया जाता है। चिकन या फिर किसी भी सब्ज़ी के साथ मिलाकर ये और भी स्वादिष्ट बन जाता है। दाल जो कि भारतीय व्यंजनों का मुख्य आहार माना जाता है, जीरा के बीजों का उपयोग दाल में तड़का लगाने के लिए किया जाता है और इसका उपयोग चिकन और विशेष रूप से उत्तर भारत में तंदूरी व्यंजनों में किया जाता है। जीरे के बीजों को पानी के साथ उबालकर इसे चाय के रूप में पिया जा सकता है और जीरे का उपयोग सूप, सॉस और अचार को तैयार करने में भी किया जाता है। दोस्तों जीरे के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना है, जैसे कि हमेशा अच्छी गुणवत्ता वाला जीरा ही खरीदें जो कि तर्जनी यानी कि इंडेक्स फिंगर और अंगूठे के बीच निचोड़ने पर एक सुहानी और मिर्च सा महक फैलाती है। जीरे को एक हवा बंद डिब्बे में ही रखें और पीसे हुए जीरे को हवा सील कंटेनरों में फ्रिज में स्टोर करें। और अब हम दोस्तों जानेंगे जीरे के नुकसानों के बारे में। तो दोस्तों जीरा एक ऐसा मसाला है जिसके बिना तो भारतीय व्यंजनों की कल्पना करना भी असंभव सा लगता है। सभी प्रकार के भारतीय व्यंजनों में स्पेशल स्वाद के कारण जीरा का उपयोग किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जीरे के कई प्रकार के दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं, जैसे कि जीरे का अधिक सेवन पाचन संबंधी समस्या और हार्ट बर्न का एक कारण हो सकता है। जीरे के वातहर प्रभाव के कारण ये अत्यधिक डकार का कारण बन सकता है और जीरे से गर्भवती महिलाओं पर गर्भांतक प्रभाव पड़ सकता है। ज़्यादा मात्रा में जीरे के सेवन से गर्भपात या फिर समय से पहले डिलीवरी होने की आशंका बढ़ जाती है और इसीलिए गर्भवती महिलाओं को जीरे के अधिक सेवन से बचना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.